बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? तो जी आज की हमारी रेसिपी है स्पेशल ज़रदा। ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही इजी रेसिपी है और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को कैसी लगी। तो चलें शुरू करते हैं। मैंने एक किलो सेला चावल लिए थे। पहले मैंने उन्हें अच्छी तरह दो दफ़ा पानी से धो लिया, फिर उसके बाद नीम गर्म पानी मैं इसमें डाल रही हूँ और तकरीबन आधा घंटा मैंने इसे छोड़ दिया रूम टेम्परेचर पे। अब जो है हम पानी उबालेंगे एक अलग सी देगची में और एक साशे मैंने ज़रदा कलर, आप ज़रदा कलर भी ले सकते हैं, लाइम जूस येलो कलर भी इसमें आता है। मैं लाइम जूस येलो कलर इसमें यूज़ करूँगी क्योंकि ज़रदा कलर काफ़ी ज़्यादा डार्क सा हो जाता है। तो वो मैंने एक साशे लिया है और वो मैंने ठंडे पानी में डाल के अब पानी का चूल्हा मैंने ऑन कर दिया है और उबलने के लिए रख दिया है। अब हमारे पानी को बॉयल आ चुका है। तो जो मेरे चावल भीगे हुए थे उसमें से पानी मैंने निकाल के और ये जो सारे मेरे भीगे हुए चावल थे आधा घंटा जो मैंने भिगो दिए थे, तो अब मैं इसमें शामिल कर रही हूँ अपने उबलते हुए पानी में। और अब हम इसे उबलने के लिए छोड़ देंगे। चावल डाल के चम्मच से जो है दो तीन दफ़ा सारी साइड्स और अच्छी तरह इनको मिक्स ज़रूर कीजिएगा, वरना एक साइड पे चावल जो अमूमन जाके ऐसे बैठ से जाते हैं। तकरीबन पंद्रह मिनटों में मेरे चावल पचानवे फ़ीसद तकरीबन बॉयल हो गए। एक कन्नी वगैरह हमने उस तरह नहीं छोड़नी, बस इतना हो कि खड़ा खड़ा हमारा चावल हो। उसके बाद जो हम हैं इसे निथार लेंगे। कोई भी स्ट्रेनर आप ले लें और आप इसे निकाल लें और इसे निकाल के एक साइड पे आप रख दें। अब चलते हैं अपनी रेसिपी की तरफ। अब मैंने पांच इलायची, छोटी इलायची ली है, उसको हल्का हल्का कूट लिया और चार पांच लौंग थी। अब मैंने एक साफ सी पतीली ली है, उसमें मैं लूँगी एक कप ऑयल। एक के जी चावलों में एक कप ऑयल बहुत होता है। अगर आप थोड़े से ज़्यादा ऑयली राइस खाना चाहते हैं तो थोड़ा सा ऑयल एक दो चम्मच आप शामिल कर सकते हैं। अब जो कुटी हुई दार इलायची थी और लौंग थी वो हम थोड़े से गर्म तेल में डाल देंगे। तकरीबन एक मिनट के लिए हम इसे पकाएंगे कि हल्की सी इनकी कड़कड़ाहट आ जाए और खुशबू आ जाए। तो जब इसमें खुशबू आना शुरू हो जाएगी तो अब इसमें मैं चीनी डाल रही हूँ। तकरीबन तीन कप जितनी जो है चीनी है, कम या ज़्यादा आप अपने टेस्ट के मुताबिक कर सकें। ये मीठा जो था बिल्कुल एवरेज एक मीठा था। और एक गिलास मैंने दूध लिया है। यहाँ मैं पानी का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करूँगी, यहाँ मैं दूध लूँगी। एक गिलास मैंने दूध लिया है और इसे फ़ौरन से हम मिक्स करेंगे ताकि चीनी हमारी नीचे ना लग जाए और इसका शीरा बनाएंगे। तो थोड़ी देर में जैसे ही उबाल आया है तो ये देखिए शीरा इस तरह आ जाएगा। तकरीबन छः से सात मिनट लगते हैं शीरा पकने में, दरमियानी आंच पे, और बार बार आपने चम्मच चलाते रहना है। ये एक अलग बाउल में मैंने किशमिश पहले से भिगो दी थी और खोपरा है उसको छोटा छोटा काट लिया है। ये गार्निश के लिए और एंड में हम डालेंगे इसको। ये तकरीबन 200 ग्राम खोया था मेरे पास, दो चम्मच मैंने वॉलनट के लिए लिए अखरोट, ये बादाम थी मेरे पास 12 से 15 गिरियाँ, उसको मैंने बारीक काट लिया। ये मेरे पास थे जी टूटी फ्रूटी, इनको भी मैंने बिल्कुल चॉप तरीके से काटा है, बड़े बड़े नहीं हैं। और ये क्रश खोपरा है, एक चौथाई कप वो ले लिया है।
अब ये देखें, पाँच से छः मिनट के बाद हमारे शीरे का ये टेक्सचर बन गया है और इसकी ये लुक आ गई है। तो अब हम इसमें कोकोनट अपना और किशमिश ये दोनों शामिल कर लेंगे और अच्छी तरह चम्मच चलाएंगे। तकरीबन एक मिनट के लिए हम इसे और पकाएंगे क्योंकि हमारा शीरा तकरीबन डन हो चुका है। ये देखिए साइड पे मैंने लगा के देखा है, इसका मतलब है कि शीरा हमारा डन है। हमने इसे और ज़्यादा कुक नहीं करना, वरना ये कि फिर शीरे का कलर ख़राब हो जाता है, डार्क कलर आ जाता है, फिर राइस का कलर ठीक नहीं रहता। अब तकरीबन एक मिनट बाद मैंने ये चेक किया तो देखें एक तार वाला शीरा बन रहा है, इसका मतलब शीरा बिल्कुल तैयार है। अब जो हमने अपने राइस बॉईल करके साइड पे रखे हुए थे, आहिस्ता आहिस्ता करके वो तमाम बॉयल राइस आप इसमें डाल दें और साथ चम्मच से इसको अच्छे से मिक्स कर लें। एक किलो चावल थे मेरे पास उबले हुए, सेला चावल मैंने लिया था और इसे शीरे में हम डाल देंगे और चम्मच से इसे अच्छी तरह आप मिक्स कर लें सारी साइड्स, मतलब शीरा इसके साथ अच्छी तरह कवर हो जाए, ये सारे राइस इसमें कोट हो जाएं। बहुत ज़्यादा भी चमचा नहीं चलाना, लेकिन ये है कि अच्छी तरह सारी साइड से मिक्स करना है। जैसे ही आप चावल डालेंगे तो चीनी अपना पानी दोबारा से छोड़ेगी, शीरा जो है वो दोबारा से पानी का टेक्सचर बन जाएगा, लेकिन घबराने की बात बिल्कुल भी नहीं है। फिर तकरीबन हम इसको पाँच मिनट के लिए दरमियानी आंच पे पकाएंगे और दरमियान में हम चार से पाँच, तीन से चार मरतबा आप चम्मच ज़रूर चलाइएगा, ये ना हो कि नीचे ना लग जाए। सिर्फ हमने पानी खुश्क करना है और बिल्कुल पानी भी, बिल्कुल भी पानी खुश्क नहीं करना, बस तकरीबन हल्की हल्की सी इसमें नमी होनी चाहिए। एक साफ़ सा कपड़ा लेंगे और हम ढक्कन को जो है इसके पतीली के ढक्कन को उस साफ़ से कपड़े से कवर कर लेंगे और पानी वगैरह से कुछ भी मैंने नहीं लगाया, सिर्फ कपड़ा है और ढक्कन के ऊपर मैंने लगा दिया। और इसे हम दम पर दस मिनट के लिए, दम वाली आंच पर हम इसे दस मिनट के लिए अब छोड़ देंगे। दस मिनट के बाद जब हम देखते हैं तो माशाल्लाह देखें हमारा सारा शीरा और चावल आपस में यकजान हो गए। अब इसे अच्छी तरह सारी साइड से सब कुछ मिक्स कर लेंगे। जब हमने पहले दम दिया था तो हमने तब गार्निशिंग कुछ भी नहीं डाला क्योंकि उस वक्त हल्की नमी होती है तो जो टूटी फ्रूटी के सब होते हैं इनका फ्लेवर फिर अजीब सा हो जाता है, कलर भी फैल जाते हैं। अब हम आधा चम्मच जो है केवड़ा लेंगे, बहुत केवड़ा कम लेते हैं क्योंकि अगर हम केवड़ा ज़्यादा डाल दें तो चावलों में कड़वाहट सी और एक फ्लेवर सब केवड़े का बहुत तेज़ आ जाता है जो अच्छा भी नहीं लगता, बस हल्का सा फ्लेवर। अभी हमारे पास नट्स थे, ये तकरीबन हम जो हैं सिर्फ थोड़ा थोड़ा सा हम छोड़ेंगे अपनी गार्निशिंग के लिए। बाकी ये खोया और अखरोट हैं कटे हुए, बादाम की गिरियाँ थीं वो मैंने हवाइयाँ सी काट लीं और ये मेरे पास टूटी फ्रूटी थे वो मैंने, और वो टूटी फ्रूटी मैंने बहुत बड़े बड़े नहीं काटे, जैसे वो शादियों में हम खाते हैं वो इतने बड़े बड़े ये कटे हुए होते हैं तो वो दिल भी नहीं करता खाने को। मैंने इसको छोटा छोटा सा चॉप कर दिया था, देखने में भी खूबसूरत लगते हैं और खाने में भी होते हैं सही। ये क्रश नारियल था मेरे पास, ये मैंने ऊपर से डाल लिया। अब इसको इन तमाम चीज़ों को डाल के हम अच्छा सा मिक्स करेंगे और इसको दोबारा हम सिर्फ दो मिनट के लिए दम वाली आंच पे सिर्फ दो मिनट के लिए रख देंगे। दो मिनट के बाद जब हम इसको उठाएंगे तो हम तमाम साइड से इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। अब हमारे चावल बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। ये देखिए चावल बिल्कुल खिला हुआ है।
बिल्कुल चावल का दाना ना टूटा है ना गिरा है, कोई ऐसा मसला नहीं हुआ। और जब ये थोड़े से ठंडे होते हैं, मतलब तकरीबन दम के तकरीबन 10 से 15 मिनट बाद, तो ये चावल और ज़्यादा खिल जाते हैं। तो ये लें जी, गार्निश कीजिए अपनी ट्रे को बाकी गार्निशिंग के साथ जो हमारी रह गई थी। अगर कोई दुआ का दिन है तो आप उसमें भी ये अपने जो है दुआ के लिए भी आप रख सकते हैं। और इस तरह जी सबको खिलाइए, सर्व कीजिए, तारीफ़ पाइए और मुझे ज़रूर बताइएगा। बहुत शुक्रिया।